हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों TGT PGT 2022 परीक्षा तिथि के संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट की। साथ ही साथ बात करेंगे TGT PGT की योग्यताओं में होने वाले बदलाव की। और आज के न्यूज़पेपर में ये खबर आपने देखी होगी कि अब पीजीटी में बीएड अनिवार्य हो गया है। तो क्या ये 2022 से ही लागू होगा, क्या-क्या बदलाव होंगे योग्यता में, और क्या टेट भी अब लागू हो जाएगा। साथ ही साथ LT Grade और जीआईसी लेक्चरार में भी कुछ बदलाव होने जा रहा है। सब कुछ डिस्कस करेंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना, समय आ गया है दोस्तों TGT PGT की बेहतरीन तैयारी करने के लिए और EXAMpuR लेकर आ गया है TGT PGT के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कोर्स। यहाँ पर SST, political science, math, commerce, Sanskrit, Hindi, English, sociology और साइंस जैसे सब्जेक्ट शामिल हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है EXAMpuR ऐप का, क्लिक करिए, ऐप को इंस्टॉल करिए और टीचिंग वाले सेक्शन में आपको TGT PGT के कोर्स देखने को मिल जाएंगे। अभी दोस्तों एक बड़ा डिस्काउंट चल रहा है, यदि आप कूपन कोड हमारा यूज करते हैं स्टडी फाइव जीरो यानी स्टडी फिफ्टी, तो आपको पचास परसेंट का छूट मिलेगा। चार हज़ार का कोर्स आपको दो हज़ार रुपये में ही मिल जाएगा। एक बार चेकआउट करिए, बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी वहाँ पर अवेलेबल हैं। तो दोस्तों सबसे पहले चीज़ आप देख सकते हैं, ये न्यूज़ आज की ही है। इसमें बताया गया है कि प्रवक्ता की भर्ती में अब बीएड मांगा जाएगा। अभी तक TGT में तो बीएड मांगता था, लेकिन पीजीटी में बीएड अनिवार्य नहीं था उत्तर प्रदेश में। इसी के साथ साथ राजकीय इंटर कॉलेजों में LT Grade शिक्षक भर्ती जो कक्षा नौ दस के लिए होती थी, वहां पर बीएड मांगा जाता था, लेकिन जीआईसी लेक्चरार जो प्रवक्ता की भर्ती होती है राजकीय इंटर कॉलेज में कक्षा ग्यारह बारह के लिए, वहां पर बीएड नहीं मांगा जाता था, लेकिन अब बीएड मांगा जाएगा। लेकिन दोस्तों जो विज्ञापन आ चुका है TGT PGT 2022 का, इसमें बीएड की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये नोटिफिकेशन पहले ही आ गया था और उस नोटिफिकेशन में बीएड का नाम नहीं था। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, TGT PGT 2022 में जो नियमावली पहले थी वही रहेगी, इसमें पीजीटी में बीएड नहीं मांगा जाएगा। राजकीय इंटर कॉलेज में जीआईसी प्रवक्ता की भी भर्ती होनी है, वहां पर अब बीएड मांगा जाएगा और LT Grade और पीजीटी में तो पहले से ही मांगा जाता था। तो देख सकते हैं खबर यहाँ पर कि राजकीय और अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों में प्रवक्ता में बीएड अब अनिवार्य कर दिया जाएगा। एनसीटीई ने 16 दिसंबर 2014 में ही अधिसूचना जारी किया था, जिसमें न्यूनतम 50% अंकों के साथ बीएड मांगा जाता था। प्रवक्ता पद के लिए केवीएस, एनवीएस, डी ट्रिपल एस बी वगैरह में तो पहले से ही पीजीटी में बीएड था, लेकिन उत्तर प्रदेश में नहीं था, लेकिन अब आगे से ये लागू हो जाएगा। तो चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। साथ ही साथ मैं आपको टेट के बारे में बता दूं, क्या इसमें सी टेट वगैरह या यूपी टेट कुछ मांगा जाएगा, तो अब तक नहीं मांगा जाता था और आगे भी अभी नहीं मांगा जाएगा। हालांकि नई शिक्षा नीति में टेट का ज़रूर प्रावधान है, लेकिन दोस्तों एक स्पेशल इसके लिए टेट कराया जाएगा, तो अभी ना वो exam हुआ है और ना अभी उसे मांगा जा सकता है, तो उसके लिए अभी आप निश्चिंत रहिए। टेट के बारे में आगे कोई अपडेट निकलेगी आपको सूचना दिया जाएगा। फिलहाल टेट TGT PGT या LT Grade या कहीं भी नहीं मांगा जाएगा। उत्तर प्रदेश में सिर्फ वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए जो भर्तियां हैं वहां पर ही टेट का प्रावधान है। अभी तक TGT PGT की जो भर्तियां हो रही थी या अभी जो हो रही है 2022 वाली भर्ती, ये 100 साल पुराने नियमों से हो रही है। इसमें अब बड़ा बदलाव होगा और ये बदलाव काफ़ी ज़रूरी भी था। सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में TGT PGT की भर्ती इंटरमीडिएट एक्ट 1921 के नियमों के आधार पर हो रही थी। यही कारण था कि कला शिक्षकों की भर्ती में अब तक लाहौर की डिग्री मान थी और बीएफए एमएफए जैसे डिग्रियां लेने वाले अभ्यर्थी इसमें आवेदन ही नहीं कर पाते थे। बहुत सारी विसंगतियां थी। साथ ही साथ कुछ विषयों में योग्यता का विवाद था और हिंदी जैसे विषयों में LT Grade की योग्यता अलग है, TGT की योग्यता अलग है, इसकी वजह से भर्तियाँ फंसती थी, कोर्ट में भी जाती थी। नियमों में अब बदलाव होगा तो ये सारी चीज़ें अब ठीक हो जाएंगी। सूत्रों के अनुसार नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव है, विधानसभा से पास होने के बाद ये लागू हो जाएगा। हालांकि बहुत सारे छात्र पीजीटी में बीएड का विरोध कर रहे हैं, बहुत सारे छात्रों को इससे अब झटका भी लगा है, क्योंकि अभी तक सिर्फ एमएससी, एमकॉम या एमए वाले अभ्यर्थी पीजीटी के लिए आवेदन कर लेते थे, लेकिन अब आगे से ऐसा नहीं हो पाएगा। बात करें TGT PGT परीक्षा तिथि की लेटेस्ट अपडेट की दोस्तों, तो TGT PGT परीक्षा कराए जाने की तैयारी काफ़ी तेज़ चल रही है और परीक्षा केंद्रों की सूची आ चुकी है चयन बोर्ड में। अभी हाल ही मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि exam सेंटर डिसाइड हो गए हैं, तो exam सेंटर्स का लिस्ट फाइनल हो गया है और परीक्षा कराए जाने की तैयारी नवंबर में चल रही है। उसके अकॉर्डिंग आप लोग अपनी तैयारी को तेज़ कर दीजिए। चयन बोर्ड में सदस्य आते ही परीक्षा तारीखों का भी ऐलान कर दिया जाएगा। जल्दी एक मीटिंग होनी है, जैसे ये मीटिंग हो जाती है उसके बाद exam Date को ऑफिशियली ऐलान किया जा सकता है। और इस महीने के लास्ट तक यदि परीक्षा तारीख नहीं आई तो ये मानकर चलना कि सितंबर की शुरुआत में ही आपका exam Date ऑफिशियली घोषित कर दिया जाएगा। और एक चीज़ आप बिल्कुल मानकर चलें कि अचानक से आपका exam नहीं होगा, लगभग दो महीने पहले आपको परीक्षा तारीखों के बारे में बता दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि सितंबर में exam Date आएगा और अगले महीने अक्टूबर में exam हो जाएगा, ऐसा नहीं है। दो महीना कम से कम आपको समय मिलेगा परीक्षा तारीख के ऐलान के बाद। इसी के साथ साथ बहुत सारे छात्र ये सवाल पूछ रहे हैं कि तदर्थ शिक्षकों की सीटों का क्या हुआ, वो इस विज्ञापन में जुड़ पाएगा या नहीं। तो दोस्तों बिल्कुल क्लियर हो गया है, TGT PGT 2022 में पदों की संख्या अब नहीं बढ़ पाएगी। जो चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती आई है, इतने पर ही ये भर्ती संपन्न होगी। तदर्थ शिक्षकों की सीटें इस विज्ञापन में जुड़ने की जो संभावना थी वो अब समाप्त हो गई है। हाई कोर्ट से याचिका खारिज हो गई है, अभ्यर्थी अब जाएंगे सुप्रीम कोर्ट, प्रोसेस में समय लगेगा। सरकार भी अभी तदर्थ शिक्षकों को हटाने के मूड में नहीं है, तो इस भर्ती में तो कोई भी सीट अब नहीं बढ़ रहा है।
बाकी और अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे साथ बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.